AbhimanyuMovies देखने वाले भाई सारे दर्शकों ने पवन मलिक मोकरा की हाथ जोड़कर राम राम और नमस्ते। हाल फ़िलहाल हम खोड़ गाँव में बैठे हैं, महेंद्रगढ़ ज़िले का गाँव है खोड़, नारनौल के अटेली के नज़दीक लगता हुआ गाँव है। काफ़ी वायरल है एक मुद्दा, ऑनर किलिंग का मुद्दा है, जिसमें सबसे पहले तो देखिए कोई भी है जो इस संसार से जाता है, भगवान उसकी आत्मा को शांति दे, हम तो यही कहते हैं और सारी दुनिया यही कहती है वह भगवान उसकी आत्मा को शांति दे। तो नमस्कार जी।
सर ऐसा है कि आज मेरे बेटे को साथ जो जो होया है, इतनी बर्बरता से मारा है इन आदमियों ने, ये भी नहीं सोचा, ऐसे तो पाकिस्तान में नहीं मारते।
किस तरीके से मारा है
जी? उसकी आँख फोड़ी गई है, उसे कान काटे गए हैं, उसके सर में राड मारी गई है, उसके नीचे से राड डाली गई है और फिर उसको जाके राजस्थान में फेंक दिया गया है।
जी। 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 जी।
यहाँ से घटना करने वाले मतलब जो क्या बोलते हैं अगवा करने वाले अलग थे, बीच में एक गाड़ी थी वो अलग थी, रेवाड़ी पहुँचने में भी एक गाड़ी मिली है वो अलग थी, मारने वाले अलग थे एक गाड़ी, और फेंकने वाले भी उनके साथ ही थे।
हम्म, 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 हम्म,
ये कम से कम नहीं तो पंद्रह बीस आदमियों का काम है।
जी।
एक छोटा सा लड़का संजय उसको नहीं मार सकता था इकल्ला आदमी।
जी।
इसके पीछे काफ़ी मतलब हाथ हैं और ये एक सोचे समझी रणनीति से ये मतलब मर्डर किया गया।
देखिए अगर मर्डर हुआ है सीधम सीधा, चाहे वो किससे ने भी कराया है, तो वो कानून को हाथ में लेने वाली बात है, वो गलत है।
हाँ सर।
लेकिन कुछ सवाल है डायरेक्ट उस परिवार के जो वीडियो के माध्यम से सर मैं आपसे पूछना चाहूँगा।
हाँ सर बताओ।
पहले तो हमने उनके परिवार से भी एक सवाल कराया है कि माँ बाप को सब पता रहता है कि भाई आपका बेटा, आपका बच्चा क्या किस चाल चलन पर, उसके लक्षण किसे हैं।
हाँ सर। हाँ सर।
तो सर क्या आपको आपके परिवार को नहीं पता था कि भाई ये लड़का?
सर ऐसा है, मेरे को बिल्कुल नहीं पता था। जिस टाइम उसको अगवा किया था, मैं मेरी चाची है कृष्ण, मेरे चाचा कृष्ण की घरवाली, उसको मेरे घर के आगे से बिठा के ले जा रहा तो मेरा लड़का जहाँ अगवा किया वहाँ मेरे को मिला है, वहाँ मेरे ब्रेक भी लगे हैं।
हम्म,
मुझे यार ये तो दादी के पास दूध रख के आएगा, चलो आ जाएगा, चाची को छोड़ देता हूँ, ये घर में छोड़ना था।
हम्म, हम्म।
अगर मेरे को पता होता तो मैं उसको वहाँ से अगवा क्यों होने देता?
वो जो फोटो वायरल हुए सोशल मीडिया पर शादी वाले, उससे पहले आपको नहीं पता था आपका बेटा गांव की गांव में शादी करने लग रहा है?
सर नहीं सर, मेरे को नहीं पता था बिल्कुल भी। अगर पता होता तो हम क्यों जाने देते, हम पुलिस के हवाले कर देते।
वो कह रहे हैं वो लड़की जब घर से निकली, क्योंकि उन्होंने पहले गुमशुदगी की जो दो दिन बाद जो रिपोर्ट दर्ज कराई, पहले भी ढूंढते अंड लाग रहे थे।
जी सर।
वो कह रहे हैं कि भाई आपकी बहन मतलब दीपक की बुआ के पास वो राजस्थान में गए हैं, वहाँ रुके हैं, वहाँ आपकी बेटी भी थी, ऐसा कुछ सामने आया।
ऐसा है सर, मेरे सिस्टरों को यहाँ सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं सारे, और गली में भी सारे में सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं जयपुर में। अगर ये बोल ले तो वहाँ जाके खंगाल लो, चेक कर लो, कोई दिक्कत नहीं। मान लो इन्होंने कहीं कुछ कर भी दिया होगा सीसीटीवी कैमरे साथ, और गलियों में लगे हुए हैं, वहाँ चेक कर लो।
जैसे ही उन्होंने एक और एलिगेशन लगाया है कि ये जो दीपक नाम का लड़का आपका बेटा है, ये साथ के साथ तो उनकी बहन को लेके गया था साथ के घर से और वो साथ के साथ इनके एफआईआर तक दर्ज करवाने साथ गया है हमदर्दी के लिए कि भाई ढूंढो बहन को ढूंढो ऐसा कुछ।
सर जी सर। अच्छा। सर इसके बारे में तो वही बता सकता था जो हाजिर था। इसके बारे में तो हम क्या बताएँगे?
जी वैसे गांव के गांव में घर के घर में शादी करना सही होता है मुनासिब होता है सामाजिक तौर पे
सर ऐसा प्यार करना तो कोई गुनाह नहीं है।
गांव के गांव में
गांव के गांव में ये बाहर के आके बसे हुए हैं, इस गांव के नहीं हैं, ये मोठुका के हैं।
बाहर के बसे हुए
ये पिछले आठ दस पीढ़ी से यहाँ रह रहे हैं
हाँ रह रहे हैं मतलब ये हाँ गांव गांव के लगा लो चाहे कैसे भी लगा लो, प्यार करना गुनाह नहीं।
तो गांव के हो गए।
अपने आप को क्या मानते सही किया?
अगर कोर्ट ने कहा इसका
ये सरकार ने कानून बनाया।
सरकार ने कानून बनाया, कोर्ट ने शादी करवाई है, तो उसको मारने का कौन सा अधिकार है?
ठीक है अब दो चार चीज़ें मैं और एक
बर्खास्त कर देते।
और फिर एक बात है, मीडिया को गलत क्यों बता रहे हैं?
बार
ठाकुर जी रावण मारे हमने ये किया है, मेरा कहाँ जाना था
दो चार दो चार चीज़ें मैं एक और आपसे कहना चाहूँगा। इन्होंने डायरेक्टली आपके परिवार के ऊपर एलिगेशन लगाए हैं दीपक को साइड करके कि पहले इनके दादा फौज में थे वहाँ से वो रस्टिकेट हुए हैं उनके ऊपर कुछ कोर्ट मार्शल वगैरह ऐसा छोड़ के आए थे।
सर हाँ सर। नहीं ऐसा कुछ नहीं है। छोड़ के आए थे मतलब ये टर्मिनेट हुए थे, कैसे हुए थे?
नहीं छोड़ के आए थे।
छोड़ के आ गए थे,
चलो
हाँ सर।
बहन ही ज़्यादा थी।
आपके ऊपर
हाँ सर।
हाँ मैं
डायरेक्ट एक एलिगेशन लगाया कि आपने गांव में ही ठाकुर जी के मंदिर में एक लगभग पचहत्तर अस्सी साल की एक पंडितानी एक महिला जिसके साथ आपने धारा तीन सौ छिहत्तर के तहत जेल भी काटी, आप रेप करके अंदर गए थे।
हाँ सर। हाँ सर।
कोई नहीं थी वही।
सर ऐसा है कि पंद्रह दिन बाद में ये केस मेरे ऊपर मतलब थोपा गया था। मैं मेरी बिटिया की शादी दिल्ली करने गया था जिस दिन, और पंद्रह दिन बाद मेरे को लगाया था, मैं कोर्ट ने मेरे को बाइज्जत बरी किया। मेरा डीएनए टेस्ट होया, मेरा मेडिकल ओके आया, मेरा सब कुछ ओके आया, कोर्ट ने मेरे को बरी कर दिया।
ये तो चलो ठीक है। अब उनका ही डायरेक्ट एक क्वेश्चन मैंने उन वीडियो के माध्यम से सुना है कि भाई क्या आपकी बेटी होती गांव के गांव में आपकी बेटी होती और उनका बेटा होता या किसी का ही बेटा होता तो आपका क्या स्टेप रहता?
नहीं ऐसा है, चलो ये किया है ये तो गलत है, समाज के लिहाज से गलत, मैं भी बोल रहा हूँ इस चीज़ को, लेकिन जब कर लिया तो उनको मारने का अधिकार नहीं है। मतलब गांव से या तो बाहर निकाल देते भाई कभी घुसोगे नहीं। जो कोर्ट ने शादी करा दी, शादी हमने तो नहीं कराई, कोर्ट ने कराई है। ये चीज़ तो मानोगे ना, जात बाहर कर देते हो भाई इस गांव में नहीं घुसोगे।
अच्छा एक और बात है, उन्होंने तो ये कहा है कि ये जो दीपक नाम का लड़का था गांव में ही बहुत सारी लड़कियों के साथ या कई महिलाओं के साथ इसका सीधा सीधा अफेयर था, काफ़ी ज़िंदगियां खराब करी है।
सर अगर की है तो बाप का नाम, उसका नाम एक भी यार लिखा, उसके नाम से एक केस दिखा दो आप पुलिस के अंदर।
एक भी एफआईआर दिखा दो उसके नाम से। मैं मैं बता हाँ जी मैं देखो जी।
जी आप आगे आ जाओ। आप कौन हो सर?
जी मैं दीपक चौहान का बड़ा भाई विनय चौहान हूँ और मैं आर्मी एविएशन में कार्यरत हूँ। ठीक है साहब, हमारा पूरा परिवार पढ़ा लिखा है और जो उनका पूरा तौरों का परिवार है वो सब बेरोज़गार हैं। ठीक है ठीक है।
नहीं आपके पास है।
और अरे रुक जाओ रुक जाओ।
उनके पूरे कुनबे में एक से दो नौकरियां हैं सरकारी।
पापा जी को नाम लियो नील
हमारे एक बार साहब वो ऊपर दिखा दो, एक बार दिखा दो, ए टू जेड हमारे सर्विस में है। इसीलिए इन लोगों के सब्र नहीं है कि ये कैसे कमा के खा रहे हैं। अब मैं आता हूँ मेरे भाई के मैटर में, ठीक है।
मैं बता रही हूँ जी। चुप हो जा दीदी।
मेरे भाई को तो चलो इन्होंने मार दिया, हम तो मार दिया ठीक है, लेकिन न्याय हमारे साथ कब होगा ये बताइए। बस हमें न्याय चाहिए, और बाकी लड़की आई या गई वो मैटर अलग है, ठीक है।
मरवा दे छोरा लो।
एक बात और है सर,
भैया आप एक मिनट
हाँ
यहाँ पे
रुको, आप रुको भैया एक मिनट, मैं बताऊंगी आप।
हाँ,
आप बैठ जाओ, आ जाओ।
उन्होंने
अरे रुक, हाँ
नहीं
सुनो, मैं
बैठो।
आ, आ, आप बैठ जाओ।
बोलूंगी नहीं, बोलेगा मैं सिर्फ आपको बताऊंगी। सुनो आप मेरी बात। उन्होंने मेरे बाप को इल्जाम लगाया, मैं आपको बताऊंगी। लड़की की बुआ हमारे गांव के भंगी के साथ भागी, तू भी बयान दे।
हम्म, हम्म, हम्म।
टांगरों के सुंदर पाले उसकी टांग काटी इसी मैटर पे,
लड़की के बारे में उनकी।
किसने काटी?
लड़की के बारे में उन्होंने काटी।
नूनी में, नूनी में, नूनी कला
इनके घर में चरस गांजा और सट्टे का काम होता है, वो क्यों नहीं बताते ये लोग?
बैठ जाओ, ये बोलना मीडियम हमें मैं
बिक्की बताएगा ये चीज, मैं भाण बेटी मैं चली जाऊंगी।
ना तू बिटी तू बता।
एक बात
हाँ
तू बता ये चीज,
बताइए,
और लालो
हाँ जी।
चलो
बता उसकी बुआ की
लड़की ने लेके भाग गयो तो
चलो बताइए क्या हुआ।
और लालो लड़की लेके भागो, सब बता, इनके खानदान में होती है चीजें।
देखो जी, तंवरों का जो ये जो परिवार है ना, इससे गंदा, इससे गंदा परिवार तो पूरे हिंदुस्तान में नहीं है।
सात पेटी दारू देख रहे हैं,
सुंदरपाल है उसकी टांग काट कट गई साड़ी के चक्कर में। लाला फौजी है जो वो ज़्यादा मीडिया में बोल रहा है ना, कभी मेरे सामने आके बात करना लाला फौजी, ठीक है। तूने क्या इनकी बुआ भागी हुई, ठीक है। और दारू बेच बेच के इसी गांव के उस मेन सेंटर में दारू बेच बेच के इनका चूल्हा चलता है।
आज भी बिक्री है।
सट्टा खिलाते हैं।
आज भी बिक्री है। जो योगेंद्र जो मेन मास्टरमाइंड है वो, वो सट्टा खिलाता है मंडी में, बुकी है वो, ठीक है।
तो एक सर्विसमैन फैमिली के पीछे
तो
और वो गांजा
पड़ रहे मतलब।
हाँ, ये सर्विसमैन आप देख लो ना सर।
बेचना।
अच्छा, अब बात आती है मर्डर की। इन्होंने मर्डर कर दिया, आप ये बताइए, ठीक है मेरे भाई ने शादी कर ली थी, लड़की और लड़के की रजामंदी से ही हुई है ना, तो जितनी हमारी गलती है उतनी ही लड़की गलती है।
बिल्कुल जी बिल्कुल।
लड़की को क्यों नहीं मारा फिर? मैं तो उसको मारने के भी वो नहीं हूँ पक्ष में, क्योंकि भाई हम कौन होते हैं उन बच्चों को सजा देने वाले?
जी।
ये कहते हैं पंचायत पंचायत, भाई किस, किस टाइप की आप कौन से समाज में जी रहे हो? पंचायत पंचायत ऐसे नहीं होती। आप दोनों को हाजिर करते पंचायत में, और जो फिर फैसला होता है भाई बर्खास्त का, हुक्का पानी बंद का, वो जायज़ है।
दोनों के लिए।
नहीं, अट्ठाईस को लड़का मार दिया, उन-, उनतीस तारीख को पंचायत कर रहे हैं कि लिखित में दे दो।
हाँ, आ-, अब एक बात और बताता हूँ साहब, उस लाला फौजी सुन ले भाई मेरी बात, तू जो ये कह रहा है ना, जो मेरे बाप पे इल्ज़ाम लगाया है कि तीन सौ छिहत्तर की धारा लगी थी, वो लगी थी, अगर यही पंचायत होती, मेरा बाप तो कोर्ट ने भाई इज्जत भरी कर दिया, फिर ये पंचायत कहाँ चल गई थी जो उसके साथ असली मुजरिम था बुढ़िया के साथ, फिर उसको आप अरे उसको पकड़वाने के लिए क्यों नहीं फिर पंचायत हुई?
अरे लाला खुद लड़की लेके भाग गया था।
ठीक है। और अगर आपको यकीन नहीं आ रहा तो मैं जो कोर्ट का जो वो जो मैसेज है लेटर की भाई बाइज्जत भरी का वो दिखा सकता हूँ।
सर ये हमारा काम है, उन्होंने डायरेक्टली आप लोगों के एलिगेशन लगाए, हमने उसका आपसे
नहीं तो हम, हम, हम भी डायरेक्ट इस गांव की राजनीति है ना सर, ये जो चार पांच मुलाजिम है जो जो राजनीतिक कार हैं, इन्होंने पूरा गांव खराब कर दिया है। सत्तल सरपंच हो गया, कुलदीप ठेकेदार हो गया, है ना, योगी हो गया, बिज्जन हो गया, इन्होंने पूरे गांव की ऐसी तैसी कर रखी है। अब देखो हमारा बच्चा चला गया, उधर से वो जो लड़की का घर है वो बंद हो गया, और दो तीन घर बंद होंगे, उन्होंने अपनी राजनीतिक रोटियां सेक ली हैं। तो भाइयों आप ये जो बयानबाजी कर रहे हो ना, जरा अपने अंदर झांक के देखो, कल को आपका बच्चा चला जाएगा ना, और जो दुख आज हम झेल रहे हैं तब आपको पता चलेगा। अभी ये बयानबाजी जो ये आप गलत दे रहे हो ना, सोच समझ के दो।